नमस्कार, स्वागत है आपका RIMC maths की कॉन्सेप्ट सीरीज में। आज है डे 17 और आज हम लोग एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे सिंपल इंटरेस्ट का। ठीक है, नाम भी सिंपल इंटरेस्ट है। छोटा सा एग्जांपल मैं ले लेता हूँ। सपोज अगर आप 100 रुपीज़ डिपॉजिट करते हैं बैंक में और बैंक वाला अगर आपसे कहता है कि मैं आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट दूंगा 10% का, तो अगर आप 100 का 10% निकालोगे तो रेट ऑफ इंटरेस्ट का मतलब है जो इंटरेस्ट आएगा that will be of 10 rupees, और जब इंटरेस्ट ऐड होगा उस 100 रुपीज़ में it will become 110 at the end of that particular year. Suppose 2024 में आपने अगर बैंक में 100 रुपीज़ डिपॉजिट करे और बैंक ने आपको 10% पर एनम के हिसाब से अगर इंटरेस्ट रेट दिया तो आपने 10% निकाला तो 10 रुपीज़ का आपको इंटरेस्ट मिलेगा। इसी को इन्वेस्टमेंट कहते हैं। मतलब आपने बैंक में 100 रुपये डाले और बैंक ने आपको 110 वापस कर रहा है वो, ठीक है। इसी को क्या कहते हैं? इन्वेस्टमेंट, क्योंकि आपका पैसा बढ़ रहा है। What will happen for the next year? Suppose 2025 के लिए क्या होगा, वो जो 100 रुपीज़ था वो अब आपका 110 हो चुका है बैंक में, ठीक है। फिर से कितने का इंटरेस्ट मिलेगा आपको? 10% का। लेकिन ये जो 10% का इंटरेस्ट मिलेगा ये आपका जो सबसे इनिशियल प्रिंसिपल था, इसको प्रिंसिपल कहते हैं, जो आपने सबसे पहले जो पैसा डिपॉजिट किया था उसका 10% ही हमेशा मिलता है। इसलिए simple interest is not practical, क्योंकि आपका पैसा तो बढ़ रहा है but interest remains the same always and every time. पैसा बैंक में बढ़ गया आपका, 100 रुपीज़ से 110 हो गया, 110 से 120 हो गया, लेकिन इंटरेस्ट 10 रुपीज़ 10 रुपीज़। अगले साल के लिए भी 2026 के लिए भी 120 is going to be the principal. Rate फिर से 10% है, लेकिन ये 10% किसका है, तो कितना जाएगा again 10 rupees and it's going to be 130। तो बैंक में आपका पैसा बढ़ा तो सही, लेकिन interest 10 rupees 10 rupees 10 rupees, that's why it is not practical. इसलिए बैंक में कभी सिंपल इंटरेस्ट लगता नहीं है, कुछ एफडीज में लगता है, ठीक है, otherwise simple interest is not practical. लेकिन यहाँ से हम एक चीज़ सीख गए, जो पैसा आप बैंक में डिपॉजिट करते हो उसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल, इसको हम सम भी बोलते हैं, ठीक है, जिसका हम इंटरेस्ट निकालते हैं, और इसी में इंटरेस्ट ऐड भी होता है। 120 में 10 रुपीज़ ऐड होगा तब जाकर हमें जो मिलता है उसको हम बोलते हैं अमाउंट। तो हमेशा याद रखना कि प्रिंसिपल एक छोटी वैल्यू है जिसमें आप इंटरेस्ट ऐड करके एक बड़ी वैल्यू बनाओगे। बड़ी वैल्यू अमाउंट है, छोटी वैल्यू इंटरेस्ट है। अगर आप पैसे बैंक में डाल रहे हो तो बैंक वाला आपको इंटरेस्ट ऐड करके जो पैसा लौटा रहा है उसको हम अमाउंट बोलते हैं। जो पैसा आपने बैंक में डाला वो पैसा क्या है? प्रिंसिपल, उसको हम सम भी बोलते हैं। तो कभी कभी दो वैल्यूज देगा तो याद रखना प्रिंसिपल और अमाउंट का डिफरेंस क्या है वो आप आराम से निकाल सकते हो। प्रिंसिपल की वैल्यू हमेशा छोटी होगी, अमाउंट की वैल्यू हमेशा बड़ी होगी। तो यहीं से लॉजिकली आपको क्या है समझ में आ रहा है कि प्रिंसिपल में अगर मैं इंटरेस्ट जोड़ूंगा तो अमाउंट बनेगा। Automatically we have got this formula.
उसके अलावा SI is equal to P into R into T upon 100, ये तो हमें पता ही है, it's a very linear formula having a very linear relationship. आप यहीं देख लो, 3 साल का जो मेरा इंटरेस्ट है वो 30 रुपीज़ है। अगर मैं यहीं पर निकालूं, P की वैल्यू कितनी है 100, रेट कितना है 10%, टाइम कितना है 3 ईयर्स, अपॉन 100 करूँगा, 100 से 100 कैंसिल, 3 10 से 30 रुपीज़। और हमें साफ साफ दिख रहा है कि 100 रुपीज़ मेरे फाइनली कितने बन गए 130, 30 रुपीज़ का मुझे इंटरेस्ट मिला। अगर आपको इतना सिंपल सा लॉजिक समझ में आ गया है तो इस पर बेस्ड एक सिंपल सा क्वेश्चन कर लेते हैं। लेकिन इस क्वेश्चन को करने से पहले आपको उसी कॉन्सेप्ट को समझना पड़ेगा, इसी एरो डायग्राम को समझना पड़ेगा। अब यहाँ पर क्या दिया है, in how many years a principal amount become double if the rate is 20%। तो अब देखिए, क्योंकि आपको यहाँ पर टाइम निकालना है और बेसिकली आप कुछ भी वैल्यू चाहे ले सकते हैं। सपोज अगर मैंने ये क्या कहना चाह रहा है मुझसे कि अब प्रिंसिपल अमाउंट, अब आप कंफ्यूज मत होना, आप ये मत बोलना कि सर प्रिंसिपल भी बोल रहा है एक ही चीज़ को अमाउंट भी बोल रहा है। जनरली पैसे को वो अमाउंट भी बोल सकता है। आपको ये समझना पड़ेगा कि अगर मेरा पैसा डबल हो रहा है तो वो बैंक में रखकर ही हो रहा है या कहीं पर इन्वेस्ट करके ही हो रहा है। तो जो पैसा मैं रख रहा हूँ, सपोज मैंने 100 रुपीज़ बैंक में डाले तो ये 100 रुपीज़ प्रिंसिपल है, और इस 100 का अगर 200 हो गया, डबल हो गया, तो ये अमाउंट है, ये अमाउंट है और ये प्रिंसिपल है। आप एक्स लेकर भी कर सकते हैं, लेकिन क्यों करें, वैल्यू में ज़्यादा ईजी रहता है। तो आप खुद सोचो, अगर आपके 100 रुपीज़ 200 हो रहे हैं तो कितना इंटरेस्ट ऐड हुआ होगा। आप यहाँ से भी फॉर्मूले से भी निकाल सकते हैं, P plus SI is equal to amount, principal आपने 100 लिया, SI आपको नहीं मालूम, अमाउंट आपका 200 हो गया है, तो यहाँ पर SI की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 200 माइनस 100 कितनी आ जाएगी, 100। साफ साफ यहाँ से भी समझ में आता है कि 100 में कितना ऐड करूँ ताकि 200 आ जाए। ओके, तो यहाँ से now you have got all the values, क्योंकि इस क्वेश्चन में कोई वैल्यू नहीं दी है, ना प्रिंसिपल दिया है ना आपको अमाउंट दिया है, तो आप बोलोगे सर कैसे अप्रोच करें। You can take any value, आप एक्स लेके भी करेंगे तब भी आपका आंसर आएगा। अब आपको रेट निकालना है तो apply this formula, SI is equal to P into R into T upon 100। SI की वैल्यू कितनी है 100, प्रिंसिपल कितना है 100, रेट कितना है 20%, टाइम हमें कैलकुलेट करना है अपॉन 100, 100 से 100 कैंसिल, 25 टाइम्स, तो टाइम कितना आ गया 5 ईयर्स। ठीक है, इसी तरीके से अगर रेट भी पूछेगा तो सेम कॉन्सेप्ट आप अप्लाई करेंगे। ओके, इसी तरीके का एरो डायग्राम बनाएंगे और एग्जाम में कैसे करेंगे, let the value of principal be 100 and according to the question the amount is going to be double of the principal, so it's going to be 200। और फिर ऐसा ही निकालेंगे और फिर फॉर्मूला लगा के आप इस तरीके से रेट या टाइम कैलकुलेट कर सकते हैं। ओके, तो I hope कि आज का एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट सिंपल इंटरेस्ट का आपको समझ में आया होगा। Based on this concept RIMC के सारे प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस कर लेना। Don't think कि सिंपल है तो एग्जाम में नहीं आएगा। अगले वीडियो में इसका एक और एप्लीकेशन हम लोग देखेंगे। ओके, और वहाँ से भी बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे और वहाँ से भी आपको बड़ा मजे आने वाला है। ठीक है, तो हमारे इस कॉन्सेप्ट सीरीज़ के साथ आप ज़रूर जुड़े रहिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको हमारी कॉन्सेप्ट सीरीज़ कैसी लग रही है। बच्चे ओलंपियाड मैथ्स की बात कर रहे थे, मैं वो भी आपके लिए लाऊंगा। Okay, so that's all for today, bye bye, see you soon, all the best, जय हिंद।